हेलो इस्टूडेंट्स इस्टूडेंट्स जैसा कि मैं आपको पिछली वीडियो में बताया था कि continuity आपको समझाए थी तो आज की वीडियो में जो है continuity से related मैं एक numerical लेकर आया हूं एक question लेकर आया हूं question है fx is equal to 2x plus 3 if x less than equal to 2 and 2x minus 3 if x greater than 2 तो मैं आपको बता रहा था कि इसने क्या कहा कि यदि x की value 2 या 2 से बढ़ी होगी तो 2x plus 3 यानि यदि मैं इसको quadrant पर आपको दिखाना चाहूं तो x की value 2 suppose करो यहां पर है x equal to 2 तो इसने कहा x की value 2 यहाई x की value 2 रखता हूं तो 2 into 2 4 plus 3 7 7 suppose करो यहां पर है y is equal to 7 यहां पर है तो यहां 7 आपका और यह 2 तो यानि आपका जो point है पहला point यहां मिलेगा उसके बाद x की value 2 से मैं बढ़ाता जाता हूं तो यह आपका जो है ऐसे मिलता जाएगा जो x value बढ़ती जाएगी क्योंकि x value 3 रखोगे 3 2 6 और 3 9 9 मिलेगा point ऐसे उपर को बढ़ता हो जाएगा और जैसी x की value 2 से छोटी रखता हूं तो 2 2 जा 4 4-3 1 यानि y की value 1 यानि इस से छोटी value रखता हूं 2 से पहले 2 देखा कि 1 आ रहा है और 2 पे 1 आ रहा है यहां पर 2 पे कितना रहा था यहां पर 2 पे 7 आ रहा था और यहां पर इस function में 2 पे किया रहा 1 लेकिन इसने क्या 2 से छोटी रखनी है 2 से छोटी मतलब 1 रखनी है तो 2 वह 1 यानि minus 1 minus 1 यानि this 1 पे minus 1 यानि एक point आपको यहां मिलता है यदि x की value 1 रखते हैं तो minus 1 मिल जाता है एक यहां मिलते हैं और यहां से हम इसका graph जो है ऐसे नीचे को बढ़ता जाए नीचे को यह उपर को जाएगा यह नीचे को अब हम graph के according देखा इस बीच में यह function discontinuous है या नहीं है इसको इजली graph बन गया है तो आमें पता लग रहा है कि एक यहां है एक यहां पर तो बीच में टूटा हुआ है तो यह graph जब टूटा हुआ है तो यह continuous तो होई नहीं सकता चलिए विल्कुल continuous में हो सकता अब यह तो हमें graph से हुआ लेकिन जो हमने definition पड़ी थी राइट हैं लिमेंट से भी चेक कर लेते हैं कि क्या इस function continuous है या नहीं है क्योंकि इस question का तो इजली graph बन चुका है लेकिन आगे के जो question है उनका graph इसली नहीं बनेगा कैसे पता लगेगा कि function आपका continuous है तो देखे राइट हैंड लिमिट राइट हैंड लिमिट अब सबसे पहली बात है कि हमें यह पता है कि तू से बड़े function पर कहीं भी तूटा हुआ नहीं है क्यों नहीं तूटा हुआ कुछ है नहीं और डिनमेंटर में कुछ नहीं है तो यानि यह no defined नहीं होगा ऐसे तू से ज्यादे पर भी और तू से कम पर भी और उल्टा रिख दिया वहीं तू से लेस्ट के लिए नीचे वाला function काम कर रहा था यानि 7 मिलेगा तू से लेस्ट पर लिए 7 मिलेगा यानि ऐसे नीचे की तरफ पाएगा और टू से ज्यादे के लिए वन मिलेगा यह 7 मिलेगा और यह हमें और यह हमें वन मिलेगा जैसे कम वैलू रखते जाएंगे तो बड़ी वैलू मिलते जाएगे तो अब हमें बस यह देखना है कि यह लिए टू से कम वैलू के लिए भी function कहता है हमारा continuity continuous है और तू से ज्यादे के लिए dau Audio Castle lik क्या ब्रीच में ब्रेक नहीं है ब्रेक होता है जब जब हमने आउट्फट नहीं मिले tack the by a दिक्कत है हमें तूपर क्योंकि तूपर नहीं तूपर यदि हम इस फंग्शन में रखते हैं तो तूपर हमें डाउट है तो इसलिए हम चेक करेंगे तूपर यानि इसकी चेक करनी है चेक कॉंटिनुटी ओफ एक्स एक्स इसकी तूपर यानि यह वह हमारा सी है यह हमारा क्या है जो हमने मैंने आपको डेफिनिशन बताया था है डेफिनिशन में हमारा क्या सी यानि राइट हैं लिमिट के लिए आएगा लिमिट एच टेंडिंग सुझ जीरो एफ और टू प् लिमिट एच टेंडिंग टू जीरो एफ ओ टू माइनस एच ठीक है चलिए तू प्लस एच पर वैलू क्या होगी तू में कुछ एड़ हो रहा है कुछ प्लस एड़ हो रहा है तो तू में से बढ़ा यानि यह वाला पंक्सन काम करेगा तू आपका ऐसे रहेगा एक्स की ज प्लस एच और माइनस थ्री इसकी भी साथ साथ बैलो निकालते चलें वही है तू माइनस एच पर प्लस एच माइनस थी प्लस तू माइनस थी अच प्लस है है रहाए है या यहां से हम में पता लगा कि राइट हैं लिमिट और लेप्ट हैं लिमिट नों ही वही आनीकवल है इस पर at x is equal to 2 पर this implies f is not continuous at x is equal to 2 x is equal to 2 पर function हमारा क्या है continuous नहीं है तो यदि यह दोनों value equal आ जाती है right hand limit left hand limit इक्वल आ जाती है तो सब हम continuous नहीं बोलेंगे सब क्या निकालेंगे हम function की value निकालेंगे याइक्स की value to अपने उस function वे फूट भी करेंगे ठीक है तो इस तरीके से आपको चेक करना है elements वाला ही आपका topic है कोई नया topic नहीं है तो इस तरीके से आपको क्या करना है function की continuity check करना है कि एक चोटा जो पूश्चन और ले लेता हूं में जिससे क्या है यह concept और अच्छे से आपको clear हो जाए कि कि सर इसका तो graph से पता लग गया था मैं कुछ ऐसा function ले लेता हूं जिसमें आपको graph भी आपको क्या हो graph आपको अलग से करना हो देखें अब इसका graph बनाना तो बहुत complicated हो जाएगा बाई कि कैसे इसका graph बनाएं बहुत इसके लिए हम क्या है यही तरीक अपनाएंगे अब इससे डाउट काहां पर है अब देखें जो अमरा यह function है इसमें डिनोमेटर है डिनोमेटर जीरो होते ही नो डिफाइन हो जाता है यानि आपको आपको नहीं मिलेगा लेकिन पहले बोल दिया कि जीरो ही नहीं तो इसका मतलब क्या है कि यह जो है यदि हम जीरो नहीं लेता है जिस पर हमें क्या है प्रोब्लम है कि इसको continuous है या नहीं है यह 0 पर ही हमें डाउट है इसका बागी तो हमें कहीं पर कोई डाउट नहीं है 0 से बड़ी कोई सी वैल्व एसी ले ले कि इस पर सारे पर क्या होता है continuous हो रहा है तो हम इसे चेक करेंगे हुआ है एकिछ इपल टो तो राइट लिमिट तो जीरो अगरा मयं भ 것이 लिमित-चैनिक सब्सक्राइब और डिया सबस्क्राइब कुछ बढ़ अ सब्सक्राइब तो नहीं तो इस लागे नहीं ले तो आधि लिए या इसे अ सब्सक्राइब लिस्टीर नबर ही था आएगा तो फॉनसा काम करेगा यह यह जी रॉप्लस एक मौड अपॉन प्लस एड़ limit extending to 0 0-0 प्लस एच क्या जाएगा एच अपोन एच कैंसे लोगर क्या गया बात करते हैं 0-0 मॉड अप जिरो मैनेस मोड अपोन 0-0-0-1 ऑच-0-2-1 उसको मॉड लगा हुआ है और जाएगा प्लस के लेकिन यह क्या जाएगा माइन से इसे लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैं में दोनों आ इक्ट पर राइट हैं लिमिट लेफ्ट हैं लिमिट इस इंप्लाइड जीरो पर यह फंक्शन ब्रेंच भी आपका क्या है continuous नहीं है तो इस तरीके से दो कोशन आपको कराये हैं इन दोनों को कोशन को आपको सोल करके आपको समझ में आगए इससे रिलेटेड ही आपको कोशन करने हैं जिसमें आपको continuity function की चेक करने हैं मिलते हैं next इंट्यूमें next question thank you